आज का ये वीडियो मेरे लिए बनाना बेहद जरूरी था और आपके लिए देखना भी बेहद जरूरी है। ये वीडियो सिर्फ इसलिए बनाया जा रहा है ताकि मैं आपको ये समझा सकूं कि आखिर propoganda कैसे फैलता है और फैलाया जाता है और उसमें किस तरह से मेन स्ट्रीम मीडिया, जिसको हम गोदी मीडिया कहते हैं, वो उसमें मदद करता है। जिनका काम है फैक्ट चेक करके, वेरीफाई करके आपके सामने पुख्ता खबरें लेकर आना, वही लोग किस तरह से शेडी काम कर रहे हैं वो आज आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा और उससे पहले मैं आपको बता दूं, हमारे इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए, क्योंकि किस तरह से propoganda फैलाया जा रहा है ये सब तक पहुंचना बेहद जरूरी है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। एक रिपोर्ट पब्लिश की थी IndiaToday NE ने, हैंडल इनका चेक कर लीजिए, और ये रिपोर्ट शेयर की गई BJP IT cell head Amit Malviya द्वारा, जो कि लगातार फेक न्यूज स्प्रेड करते हुए पाए गए हैं। इन्होंने ब्लेम किया कि कांग्रेस ही रूट कॉज है, कांग्रेस ही जड़ है जो Manipur में इस वक्त क्राइसिस चल रहा है उसका। द रिपोर्ट क्लेम्स, रिपोर्ट में क्या लिखा गया है, Manipur Patriotic Party's general secretary Naorem Mohen had written a letter to Rahul Gandhi. अब ये इस पार्टी के नाम पर गौर फरमाइएगा, क्योंकि इस पार्टी के जो ये जनरल सेक्रेटरी बताए जा रहे हैं और इस पार्टी का नाम ही इस पूरी खबर का क्रक्स है जो मैं आपको बताने जा रही हूं। इंटरेस्टिंगली ये जो अकाउंट है Manipur patriotic party का, जो ये क्लेम कर रहे हैं, यानी एमपीपी फोर Manipur, जिस पॉलिटिकल पार्टी के नाम पर इंडिया टुडे ने इतना बड़ा आर्टिकल बना दिया, कैरी कर दिया, उस पॉलिटिकल पार्टी को अगर आप Google पे भी जाके टाइप करेंगे, आपको सिर्फ यही एक खबर, मतलब कुछ घंटे पहले की ही आपको सिर्फ दिखाई देगी और इस पार्टी से जुड़ा हुआ आपको कुछ और नहीं दिखाई देगा। यहाँ तक कि विकिपीडिया में भी जाकर आप टाइप करेंगे पॉलिटिकल पार्टीज इन Manipur, तो major parties, minor parties, regional parties की लिस्ट में भी इसका नाम कहीं आपको दिखाई नहीं देगा। बाप रे, इंडिया टुडे ऐसी किसी भी पार्टी के नाम पर कोई भी खबर चला देगा, जबकि उस पार्टी के बारे में कोई बैकग्राउंड पता ही नहीं है। जल्दी जल्दी में बनाई हुई पार्टी, Manipur के क्राइसिस के बीच में बनाई हुई एक ऐसी पार्टी का एक ऐसा हैंडल जिसने कुछ ट्वीट तक नहीं किया इसके अलावा। ये क्रिएट ही बहुत हाल फिलहाल में किया गया है और इसने, इस हैंडल ने अभी तक सिर्फ एक ट्वीट किया है, जिसको रीट्वीट इसके ऑथर, यानी इस खबर के ऑथर ने, जिनका हैंडल है at the rate L A I M A C H A, और इस पे मैं क्लिक अगर करती हूं तो Naorem mohen का ये ट्विटर हैंडल निकलता है और ये खबर ही नाओरेम मोहन के हवाले से है। अमित मालवीय ने शेयर किया, the Manipur Patriotic Party's general secretary Naorem Mohan blamed the Congress party for being the root cause of the present crisis in the northeastern hill state, writes an open letter to Rahul Gandhi. Jairam Ramesh should read it out to him. Amit Malviya ने यह खबर इंडिया टुडे में छपने के दो दिन बाद ट्वीट की थी। 24 जून को पांच बज के इकतीस मिनट पर IndiaToday NE ने इस खबर को आ, आपने ट्विटर हैंडल पे पोस्ट किया। The Manipur Patriotic Party general secretary Naorem Mohan blamed the Congress party for being the root cause of the present crisis in the north eastern hill state. अभी मैं खबर पर आ रही हूं, देखिएगा कि किस तरह से ये इंडिया टुडे ने भी मदद की है इसको आगे फैलाने में। और ये जो मैंने अभी आपको बताया कि नाओरेम मोहन ने रीट्वीट किया Manipur patriotic पार्टी के इस आर्टिकल को। अब आगे बढ़ते हैं। नाओरेम मोहन के पास दो ट्विटर अकाउंट्स हैं, एक इनका यही हैंडल जिससे रीट्वीट हुआ है, उसके अलावा जो दूसरा है वो एक्टिव नहीं है आजकल, जो था at the rate Naorem Mohan BJP. उनके ट्विटर हैंडल में ही बीजेपी लिखा हुआ है, यानी बीजेपी से जुड़े हैं नाओरेम मोहन, ये एक बड़ा सवाल है। और अगर वो बीजेपी से जुड़े हुए हैं, आगे मैं आपको बताऊंगी कि असलियत क्या है, लेकिन अगर वो बीजेपी के मेंबर हैं, बीजेपी से जुड़े हुए हैं, तो उनके हवाले से एक स्टोरी छापी जाती है और फिर उस स्टोरी को अमित मालवीय उसको आगे और बढ़ाते हैं। इंडिया टुडे से पहले वो स्टोरी करवाई जाती है और इसी तरह से अब वो फैलेगी, without even mentioning that this guy is not non partisan. तो आप अगर स्क्रॉल डाउन करेंगे इनके ट्विटर प्रोफाइल जो कि अभी एक्टिव है, that is L A I M A C H A वाला जो इनका ट्विटर प्रोफाइल है, उसमें आप देखेंगे तो बहुत सारे ट्वीट्स उन्होंने प्रेज करते हुए पीएम और सीएम को उन्होंने ट्वीट किए हैं और साथ ही ट्वीट्स उन्होंने ऐसे किए हैं जो पीएम और सीएम के साथ उनके हैं। अब ये देखिए, एक उनका ट्वीट है, I made a promise to voters to vote for Modi, showing this picture saying Modi ji would meet all. उसके अलावा for Uttar Pradesh it is Modi Yogi, in Manipur it is Modi Biren, the pairs are unstoppable, best PM of a country and best CM of a state. My official account verify some time, Naorem Mohan BJP. Naorem Mohan का जो नया एक्टिव अकाउंट है उसमें उन्होंने लिखा है we vote for BJP and Modi, और उसके बाद उन्होंने वो तस्वीर डाली हुई है। आगे आप देखेंगे तो उनका ओल्ड ट्वीट आपको दिखाई देगा जिसमें अब वो खबर सामने आ गई है जिसमें वो बीजेपी मेंबर पाए गए हैं। देखिए खबर है 2 अगस्त 2014 दस बज के तेईस मिनट की। Now my father suffering as political victim and demoted from dean as my mom and myself working for BJP and Narendra Modi. ये खुद लिख रहे हैं अपने उस अकाउंट से जो अभी एक्टिव है।
I shall not wished my mother, instead we must wished Shri Narendra Modi ji who is the father of more than 100 crore Indians. Tag करके नरेंद्र मोदी को लिखा, 11 मई 2014 का ट्वीट है। नाउरेम मोहन फिर एक ट्वीट करते हैं निर्मला सीतारमन को टैग करके और लिखते हैं, BJP Mahila Morcha team in valedictory session, my mom sitting second from right on first row. इनकी मदर भी बीजेपी में है, खुद ये लिख भी चुके हैं, तस्वीर भी डाल रहे हैं, खुद ये बीजेपी के मेंबर हैं। My mother and brother with honourable minister BJP महिला, I call on Nirmala Sitharaman yesterday, thank you for the best time. तस्वीरें इनकी आप देख लीजिए। IndiaToday NE यानी नॉर्थ ईस्ट के लिए जो इंडिया टुडे काम कर रहा है, उनसे हम पूछना चाहते हैं कि आ, ये जो Manipur patriotic party के बारे में और उसके हवाले से आपने जो खबर छाप दी है, क्योंकि आप लोगों के काफी अच्छी रीच है, एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन आप हैं, क्या आपने ये वेरीफाई भी किया कि ये Manipur patriotic party कब बनी, ये कब फॉर्म हुई है? दूसरा, क्या आपने बैकग्राउंड चेक करने की भी कोशिश की नाउरेम मोहन की कि वो आखिर हैं कौन, जो क्लेम कर रहे हैं कि वो जनरल सेक्रेटरी हैं इस ऑर्गेनाइजेशन के, जो कब बनी है इसके बारे में पता नहीं आपने वेरीफाई किया कि नहीं किया, क्योंकि हाल ही में कुछ ये बनी है, कौन लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं, ये जो आदमी है जिसके हवाले से आप ये खबर छाप कर छाप रहे हैं और वो कांग्रेस को ब्लेम कर रहा है, राहुल गांधी को ब्लेम कर रहा है कि जी मैंने लेटर लिखा था, ये आखिर है कौन, इनका बैकग्राउंड क्या है, क्या ये अभी भी बीजेपी से जुड़े हैं या ये अब बीजेपी छोड़ चुके हैं, क्या ये आपने वेरीफाई किया है? शायद। अब हम जरा बता दें आपको, इंडिया टुडे अपना एक अलग फैक्ट चेक चलाता है, आपने देखा होगा उसका हैंडल है A F W A C H E C K, A F W A check नाम से उनका हैंडल है। क्या वो इस खबर पर, अपनी ही इस खबर पर फैक्ट चेक करेंगे कि आखिर ये नाउरेम मोहन जो है इसके बैकग्राउंड के बारे में क्या इन्हें पहले पता था और क्या ये अभी भी बीजेपी के साथ जुड़ा है, और अगर बीजेपी छोड़ भी गया है, क्योंकि इसकी बहुत सारी तस्वीरें तो दिखाई दे ही रही हैं बीजेपी के लोगों के साथ, तो कितने लोग ऐसे होते हैं जो पार्टी छोड़ के एक छोटी दूसरी कोई पार्टी बनाते हैं लेकिन काम फिर उन्हीं का करते हैं, ये सब कराया जाता है। Who is he basically? Did you even do a complete thorough background check of this man? तो अब देख लीजिए, फिर जब ये सवाल पूछे जा रहे हैं तो नाउरेम मोहन खुद उसके ऊपर ट्वीट करके लिख रहे हैं, so you can say that this is from the horse's mouth itself. अब तो फैक्ट चेक की भी जरूरत नहीं रह गई, वो खुद लिख रहे हैं, so what, why are you burning your ass. मैं खुद बीजेपी Manipur के IT cell के लिए उसके कन्वीनर के तौर पर 2015 तक काम कर चुका हूं और मैं अभी भी पीएम नरेंद्र मोदी को और सीएम एन बीरेंद्र सिंह को सपोर्ट करता हूं, तुम्हें कोई आपत्ति है क्या मेरी किसी पॉलिटिकल अफिलिएशन से? और ये आदमी ब्लेम कर रहा है कि Manipur का जो क्राइसिस है वो देश के प्रधानमंत्री की देन नहीं है, वो देश के सरकार उसके लिए अकाउंटेबल नहीं है। पर कौन कह रहा है? एक बीजेपी के साथ जो आदमी जुड़ा रहा है, उसके IT से खुद बोल रहा है, उसका मेंबर रह चुका है, उसकी मां उसकी मेंबर है या रह चुकी हैं, और खुद अभी भी बोल रहा है कि अभी भी मैं उसी पार्टी को सपोर्ट करता हूं, नरेंद्र मोदी को सपोर्ट करता हूं, और वो कह रहा है कि Manipur में जो हुआ ना ये कांग्रेस की वजह से हुआ। और India Today without doing all this background check, जिससे कि वो और एम्पलीफाई हो, और उसको पकड़ा किसने दो दिन बाद? अमित मालवीय ने। अब ये भी कहना अब तो मुश्किल है कि क्या अमित मालवीय ने इस खबर को इंडिया टुडे में छपने के बाद एक्चुअल में पकड़ा, या ये खबर भी प्रोवाइड वहीं से की गई थी, क्योंकि अब तो शक इन्हीं सब बातों पे गहरा रहा है। तो क्या ये अपनी खबरों पे काम कर रहे हैं चैनल वाले, या फिर IT cell के हवाले से मिली हुई खबरों को सिर्फ एम्पलीफाई करने का काम कर रहे हैं, इसलिए क्योंकि इनके फॉलोअर्स हैं, इनके सब्सक्राइबर्स हैं, इनके व्यूअर्स हैं, जो आप लोग हैं। आप लोग ही इनको बड़ा बनाते हैं, और देख लीजिए धोखा भी आप लोगों के साथ ही कर रहे हैं। इसलिए मैंने कहा था ये वीडियो एंड तक देखना बेहद जरूरी है, और अब आपको समझ आ गया होगा कि ये वीडियो शेयर करना भी कितना जरूरी है, इसलिए प्लीज ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर करें। सत्यमेव जयते।